जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, माघ मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को सकट चौथ का व्रत रखा जाता है। ये व्रत माताएं अपनी संतान की लंबी आयु के लिए रखती हैं। कई जगह पर सकट चौथ व्रत को तिलकुट चौथ, तिल चौथ या संकष्टी चतुर्थी या माघी चौथ के नाम से भी जानते हैं। इस दिन माताएं सूर्योदय से लेकर चंद्रोदय तक व्रत रखती हैं। शाम के समय चंद्रमा को अर्घ्य देने के बाद ही अपना व्रत खोलती हैं। दोस्तों, सकट चौथ के व्रत के बारे में ऐसी मान्यता है कि जो कोई भी व्यक्ति सच्ची निष्ठा से ये व्रत करता है उस पर भगवान गणेश जी की कृपा सदैव बनी रहती है। आपको बता दें, सकट चौथ के व्रत के दिन तिल और गुड़ से बनी चीज़ें बनाई जाती हैं और इनका भोग भगवान गणेश जी को अर्पित किया जाता है। इसके बाद खुद भी ये चीज़ें प्रसाद के रूप में ग्रहण की जाती हैं। इस दिन माताएं अपने बच्चों के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। कहते हैं जो भी माँ सकट चौथ का व्रत सही नियम और विधि के साथ रखती है तो उसके बच्चों के जीवन में सदैव खुशियाँ बनी रहती हैं। तो चलिए जानते हैं कि साल 2024 में सकट चौथ का व्रत कब रखा जाएगा। तो आपको बता दें कि चतुर्थी तिथि की शुरुआत 29 जनवरी 2024 की सुबह छः बजकर दस मिनट पर हो जाएगी और चतुर्थी तिथि की समाप्ति 30 जनवरी 2024 की सुबह आठ बजकर चौवन मिनट पर हो जाएगी। तो इस हिसाब से सकट चौथ का व्रत इस साल 29 जनवरी 2024 दिन सोमवार को रखा जाएगा। और बात करें पूजा के शुभ मुहूर्त की, तो इस दिन सुबह के समय दो पूजा के मुहूर्त हैं। पहला मुहूर्त सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। दूसरा मुहूर्त सुबह नौ बजकर चौवन मिनट से लेकर सुबह ग्यारह बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। और शाम को पूजा का शुभ मुहूर्त शाम चार बजकर सैंतीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा। और इस दिन राहु काल का समय सुबह आठ बजकर बत्तीस मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। और दोस्तों, संकष्टी चतुर्थी के दिन चंद्रोदय का समय 29 जनवरी को रात नौ बजकर दस मिनट पर रहेगा। और बात करें व्रत पारण की, तो व्रत पारण 29 जनवरी की रात चंद्रोदय होने पर चंद्रमा को अर्घ और पूजा के बाद किया जाएगा, या फिर अगले दिन प्रातःकाल आठ बजकर चौवन मिनट तक भी किसी भी समय आप सकट चौथ व्रत का पारण कर सकते हैं। दोस्तों, सकट चौथ का व्रत रखने वाली महिलाओं को प्रातःकाल सुबह ब्रह्म मुहूर्त में जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। फिर हाथ में जल, अक्षत, फूल लेकर व्रत का संकल्प लें और गणेश जी का विधिवत पूजन करें।
इस दिन पूजा स्थल को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध करें और लकड़ी की चौकी बिछाकर उस पर पीले या लाल रंग का वस्त्र बिछाएं। फिर गणेश जी की मूर्ति स्थापित करें। इसके बाद तांबे के पात्र में जल कलश भर कर रखें। अब आप गणेश जी के सामने एक घी का दीपक जलाएं और उन्हें तिलक लगाएं। पीले फूल की माला चढ़ाकर उनका श्रृंगार करें। इसके बाद उन्हें दूर्वा, तिल व तिल गुड़ से बने लड्डू जरूर अर्पित करें। इस दिन पूजा में तिल और गुड़ की चीज़ें शामिल करना शुभ होता है। इसके बाद इस दिन सकट चौथ व्रत की कथा अवश्य सुनें और अंत में गणेश जी के मंत्रों का जाप करते हुए गणेश जी की आरती करें। और रात में जब चंद्रमा उदय हो जाए तो चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही व्रत खोलना चाहिए। दोस्तों, जब चंद्रमा निकल आए तो सबसे पहले चंद्रमा को कच्चे दूध और चीनी मिले जल का अर्घ दें और अर्घ देते समय ओम चंद्राय नमः या ओम चंद्रमसे नमः का जाप करें और चंद्रमा को धूप दीप दिखाएं और उन्हें भी तिल गुड़ का भोग लगाएं। इसके बाद उनसे संतान की दीर्घ आयु की कामना करें और परिवार की खुशहाली के लिए प्रार्थना करें। इसके बाद ही प्रसाद खाकर अपना व्रत खोलें। दोस्तों, प्रसाद खाने के बाद आप दूध और शकरकंद खाकर ये व्रत खोलना शुभ माना जाता है। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।